उम सिरी गनी सैनम दोस्तो एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारतिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 नवंबर मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान ढína होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए मंगरवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज विद्ध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभावना हैं इसलिए अपनी पढ़ाई के प्रती एकाग रिचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे 37 दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ती के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लाएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुश समय से जिन कार करती आप महिनत कर रहे थे आज उसके सुब पैणाम उमीद से जदा आपको प्राप्त होंगे धार में कार करती आज आपका रुज़ान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आरही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहूल रहेगा आपकी महनत वे परिश्रम से कोई महत्पपून कर रहे आज समपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शला और शयोग आपकी खोई हुई प्रितिश्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी आज समपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं मिलने के अने को योग हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों के साथ आज फिजूल घूमने फिरने में अपना समय व्यर्थ ना करें अपनी शाररिक उरजा को बना कर रखें आला सवे मनोरंजन में समय व्यतित करने की वज़े से बनते कामों में पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियो पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुल जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश भावना लग रही है साती सात आज अधिकतर समय घर से बाहर व्यतित करना पड़ सकता है परंतु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवशक है कोई भी अनुचित कार रहें और आपका करोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डगमगा सकता है साफधान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी साथ किसी निकट संबंदी से भी मतवेद होने की आज पूरी सं मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आप से संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती-पत काने के लिए एक बहुती अच्छ दिन शाबित होने वाला हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशए केरियर हैं दोस्तों आज ग्रह इस्तितिया के पक्ष में हैं कुछ अच्छे कारें आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्थ हों आयात नियात संबंदित कारों में अधिक ध्यान केंदरित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज संभावना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभावना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम लें लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूपयोग करें दोस्तों वैवसाइक गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परंतु नोकरी पे के विचार संबंदित रूप रेखा पर किसी भी कारे को आज इस्थगित करें आर्थिक सादनों में आज वरद्य होगी परंतु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तों प्रॉपर्टी से संबंदित कारों में पेपर वर्क पर आप अध योग बन रहे हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगने की संभावना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक साफधानी बरते हैं वैसे आज आपका स्वास्त बहुत ही अच्छा लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक धागे में चार मिर्चे डालें उसके उपर एक नीबू डालें और फिर उसके उ लटगा दें या दोस्तो ऐसा करने से नकारात्मक्ता खत्म हो जाएगी और सकारात्मक्ता का संचार होगा और आपको धन सुक संपत्ती की प्राप्ती होगी और आपको ऐसा करने से अवश्य ही विशेस लाभ प्राप्त होगा या दोस्तो भगवान बजरंग वली का अश्रब पर चाट